माखन चोर हरी और परी दादी के गोद में बैठे थे दादी भजन गा रही थी सोसाइटी के औरते भी साथ दे रही थी गोविन्द बोलो हरी गोपाल बोलो राधारमन हरी गोपाल बोलो बारा बजने ही वाले हैं दादी काना जी का नाम भी पईया की तरह हरी था हारी गुडिया काना जी के कई सारे नाम थे गोपाल हरी काना क्रिश्ना माखन चोर माखन चोर? हाँ काना जी माखन चुरा कर खाते थे इसलिए उनको माखन चोर भी कहते हैं तब ही पापा आते हैं चलो बारा बज गये पुजा शुरू करे पुजा शुरू होती है और फिर पुजा शमाप्त होती है मम्मी सबको प्रसाद देती है प्रसाद खा कर सारी औरती अपने अपने घर चली जाती है हरी तु मेरे साथ किचन चल परी तु दादी के साथ सोने चली जा आप ही जाए पापा, परी और दादी सोने के लिए चले जाते हैं हरी मम्मी के साथ किचन में आता है किचन में एक सजाया हुआ मटका रखा था हरी कल दही हंडी फोर नहीं है ना चल हम दोनों मटके में माखन भर देते हैं मम्मी और हरी मिलकर हंडी में गोपाल काला भरते हैं जाती है, तब हरी सोचता है, मेरा नाम भी हरी है, काना जी का नाम भी हरी था, काना जी को माखंचोर कहते हैं, फिर मुझे क्यों कोई माखंचोर नहीं कहता, हरी के दिमाग में आइडिया आता है, अगर मैं इस हंडी में से सारा माखंचोर लूँगा, तो सब मुझे भी काना जी की तरह माखंचोर कहेंगे, हरी फ्रीज खोलता है, और मटका निकालता है, मटके में से सारा माखंचोर बड़े से बरतन में निकालता है, और मटका फूलों से ढग देता है, अब ये बर्तन अपने कम्री में छिपा देता हूँ हरी कम्री में बर्तन छिपा देता है और सो जाता है दूसरी दिन सोसाइटी के सामने मैदान में सब इकठा होते हैं दोलत आशे बजते हैं, हांडी लटकी हुई है हरी और परी दादी के साथ हैं, बाकी बच्चे नाच रहे हैं चलो बच्चो बहुत हुआ नाचना, अब दही हंडी फोड़ो पापा की बात सुनकर हरी खुश हो जाता है अबाय का मज़ा सोसाइटी के मोटे मोटे लड़के हंडी के निच्चे एकठा होते हैं और एक दुसरी के उपर चड़ते हुए हांडी तक पहुचते हैं सबसे उपर गोलु भाईया थे गोलु भाईया हांडी में हाथ डालते हैं तो हांडी एकदम खाली थी अरे यार अचानक गोलु का बैलेंस विगर जाता है और सब निच्चे गिरते हैं यहां देख सब हसने लगते हैं माखन चुराना इतना आसान नहीं है गोलु फिर से कोशिश करो उठो अरे दादी माखन चुराने के लिए हांडी में माखन तो होना जाये हांडी तो एकदम खाली है क्या? ये कैसे हो गया? अरे कल रात ही तो मैंने हारी की साथ मिलकर हांडी भर कर रखी थी क्यों हारी? किसने चुराया माखन? कौन है माखन चौर? दादी की बात सुनकर हारी जोर से नाचने लगता है मैं हूँ माखन चौर मैं हूँ माखन चौर कहो कहो मुझे माखंचोर कहो अरे ओ माखंचोर ये क्या कह रहा है दादी कल रात मैंने सारा माखंचुरा लिया था ताकि सब मुझे भी माखंचोर कहे ये लड़का भीना एक्तम पागल है तू माखंचोर है पर तू पगला माखंचोर है ऐसा क्यों कहती हो दादी? पगले, काना जी अकेले माखन नहीं चुराते थे अपने दोस्तों के साथ चुराते थे और उन्हें भी खिलाते थे तूने तो दोस्तों को नाराज कर दिया जा और माखन ले करा लाता हूँ, पर एक शर्थ है क्या? दही हंडी तो मैं ही फोड़ूँगा हरी तू छोटा है अभी, अगले साल फोड़ना काना जी भी तो छोटे थे उनके मम्मी पापा तो उन्हें नहीं रोहते थे हरी की बात सुनकर सबको हसी आती है जा माखन चोर माखन ले करा हंडी भी तू ही फोड़ना हरी माखन का बर्तन लेकर आता है मम्मी मटके में माखन डालती है बच्चे फिर से एक दुसरे के उपर चड़ते हैं सबसे उपर हरी होता है और हरी दही हंडी फोरता है जै बोलो माखन चोर की जै